Hello everyone, welcome back to my new study vlog. So guys, how are you all? I hope सब बहुत अच्छे हो। अगर मैं अपना बताऊं तो आज मैं ठीक नहीं हूं क्योंकि मेरा सुबह का टाइम अच्छे से यूटिलाइज़ नहीं हुआ था। बट फिर मैंने सोचा, खुद को समझाया कि जो टाइम आज का बचा हुआ है, जो आज का दिन बचा हुआ है, उसको मैं बेस्ट यूटिलाइज़ करूं। So let's start the day. Guys, आज का व्लॉग मैंने स्टार्ट किया है दोपहर तीन बजे से। तो अभी मैं मैगी और चाय बना रही हूँ क्योंकि मुझे चाय पीनी थी एंड मेरे भाई को मैगी खानी थी, तो दोनों ही मैं यहाँ बना रही हूँ। एंड तीन से चार के इस एक घंटे में मैं नहा धो के फ्रेश हुई हूँ एंड अभी बस चाय पी के मैं पढ़ना स्टार्ट करूँगी। तो सबसे पहले मैं टू डू लिस्ट बना लेती हूँ क्योंकि ना टू डू लिस्ट बहुत ज़रूरी है। इससे क्या होता है कि आइडिया रहता है कि कितना हमने पढ़ लिया एंड कितना टारगेट हमारा रहता है। एंड एक इंटरनल सेटिस्फेक्शन भी आपको रहता है कि हमने इतना सब काम आज किया है। तो सबसे पहले मैं डेली करंट अफेयर की क्लास करूंगी। एंड अभी मैंने बाल धोए थे तो जब तक क्लास ख़त्म होगी बाल भी सूख जाएंगे। एंड पिछली वीडियो पे कमेंट्स थे कि करंट अफेयर मैं कहाँ से करती हूँ, तो मैं आपको बता देती हूँ कि डेली वाली क्लास मैं अफेयर्स क्लाउड से करती हूँ। तो इनकी पीडीएफ भी आती है एंड डेली वीडियो क्लास होती है, तो मैं वीडियो सोर्स के लिए यहीं से क्लास करती हूँ। अब नेक्स्ट मैं मॉक दे रही हूँ प्री लेवल का, तो एक मॉक डेली का देती हूँ एंड कई बार जैसे मिस हो जाता है तो मैं सेक्शनल देती हूँ क्योंकि स्पीड बनाए रखने के लिए डेली प्रैक्टिस ज़रूरी है, इसलिए मैं कुछ ना कुछ ज़रूर करती हूँ। तो ये वाला मॉक मैंने प्रैक्टिस मॉक पे दिया है एंड इसमें स्कोर जो है वो सेवेंटी फोर रहा है। परसेंटाइल ठीक है, थोड़ा और अच्छा हो सकता था बट कोई नहीं, और इम्प्रूवमेंट करूँगी मैं डे बाय डे। तो इसी तरह से चल रहा है कि अगर थोड़ा बहुत मार्क्स ऊपर नीचे हो जाता है तो हमें और इम्प्रूव कर लेना चाहिए। अब मुझे एनालिसिस करना था सेक्शनल का, तो ये क्वांट मीन्स का सेक्शनल दिया था मैंने कल, बट बट उस टाइम इसका एनालिसिस नहीं किया था। तो आज मुझे कल जो पेंडिंग एनालिसिस था, कल का जो बचा हुआ, वो भी कंप्लीट करना है क्योंकि मैं कुछ नया तब तक नहीं करती जब तक मेरे पीछे वाला काम जो है वो कंप्लीट ना हो जाए। तो ये एनालिसिस करने के बाद मैंने ब्रेक ले लिया था और ये धुले हुए कपड़े पड़े थे तो मैंने सोचा पहले मैं इनको फोल्ड कर देती हूँ, उसके बाद मुझे करनी थी एक्सरसाइज। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कुछ नए चेंजेस जो मैंने अपनी रूटीन में किए हैं, अपने डेली लाइफस्टाइल में जो मैंने किए हैं, क्योंकि जो चेंजेस मैंने किए हैं वो हम सब के लिए ज़रूरी है। एज ए एस्पिरेंट वो हमारे लिए भी चेंजेस मतलब सबके लिए ज़रूरी है। तो मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको बताऊंगी। बस अब मैंने एक्सरसाइज अपनी ख़त्म कर ली और कुछ टाइम बस ऐसे ही स्पेंड किया और उसके बाद डिनर करके मैं फिर से पढ़ने बैठ गई हूँ। तो अभी जैसे मैंने पढ़ना स्टार्ट किया है तो अब मैं करूँगी एक रीजनिंग मेंस का सेक्शनल, क्योंकि क्वांट का मैंने जैसे एनालिसिस हो गया था तो वहाँ से प्रैक्टिस हो गई थी, बट रीजनिंग का रहता है तो मुझे मेंस रीजनिंग की भी प्रैक्टिस करनी है, तो इसलिए मैंने सोचा मैं एक सेक्शनल दे लेती हूँ।
और ये जो सेक्शनल है वो I B P S clerk mains का मैं दे रही हूँ, क्योंकि मैंने आपको पहले भी बताया है कि हमारा मेन फोकस रहता है प्रैक्टिस का। और जब और जब पेपर का लेवल सेम है तो हम कहीं से भी सेक्शनल या मॉक्स दे सकते हैं जिससे कि हमारी प्रैक्टिस हो। तो फिर मैंने एक इंग्लिश की क्लास करी है, क्योंकि इस टाइम मॉक वगैरह करने की इतनी एफिशिएंसी नहीं आती, तो इसलिए मैंने सोचा कि टाइम को यूटिलाइज़ करते हुए मैं इंग्लिश की क्लास कर लेती हूँ। तो ये वाली क्लास जो है निमिषा मैम ने अपने चैनल पे ली है, एस बी आई क्लर्क मेंस का पेपर जो था वो इन्होंने सोल्व करवाया था, तो बस मैं वही कर रही हूँ। और जब भी हम वीडियो क्लास से प्रैक्टिस करते हैं तो पहले क्वेश्चंस को खुद से करना चाहिए, यही वे होता है जो एक परफेक्ट वे होता है वीडियो क्लास से प्रैक्टिस करने का। और मैं हमेशा ऐसे ही करती हूँ और आपको भी मैं यही सजेस्ट करूँगी कि आप पहले क्वेश्चन को खुद से करो, जितना आपका मतलब आपकी एफिशिएंसी है उसके अकॉर्डिंग ट्राई करो उसको करने का। और जब आपसे बिल्कुल भी नहीं बन रहा तब आप टीचर से समझो कि कैसे टीचर ने सोल्व करवाया है। तो बस यही था आज का मेरा लास्ट टास्क। तो आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट्स में बताना। I hope you like my video and मैं हमेशा ट्राई करती हूँ कि वीडियो को इन्फॉर्मेटिव बनाऊँ ताकि ताकि आप जब भी बोर हो जाओ स्टडी से एंड कुछ देखने के लिए आओ और मेरी अगर वीडियो देखते हो तो आपको मोटिवेशन के साथ साथ कुछ इन्फॉर्मेटिव मिले जिससे कि आप अपनी प्रिपरेशन में ऐड कर पाओ और कुछ नया सीखो। तो हमेशा मेरी यही इंटेंशन रहती है। So okay guys, I will see you in my next video. तब तक अपना बहुत ध्यान रखो एंड अच्छे से पढ़ते रहो।